बीजेपी पार्टी ने राज्यसभा चुनाव के लिए अपना नाम घोषित कर दिया है। बीजेपी पार्टी से किरण चौधरी मैडम जो हैं, वो राज्यसभा के उनके उम्मीदवार होंगे। आने वाली तीन सितंबर को हरियाणा के अंदर राज्यसभा के चुनाव होने वाले हैं, क्योंकि दीपेंद्र सिंह हुड्डा के राज्यसभा सीट से इस्तीफा देने के बाद, क्योंकि लोकसभा के अंदर वो जीत हासिल करके सांसद बन गए हैं तो इस वजह से हरियाणा के अंदर पाँच राज्यसभा की सीटें हैं, एक सीट खाली हो चुकी है। और किरण चौधरी ने कुछ समय पहले कांग्रेस छोड़कर भाजपा भाजपा का दामन थामा था और उसी दिन से अटकलें यही थी कि शायद बीजेपी पार्टी किरण चौधरी को राज्यसभा के लिए भेज सकती है। आज आखिरकार फाइनल हो चुका है क्योंकि 21 अगस्त तक नॉमिनेशन होने हैं। 14 अगस्त से नॉमिनेशन की प्रक्रिया शुरू हो गई थी, तो आज किरण चौधरी ने अपने विधायक पद से भी इस्तीफा दे दिया है और विधायक दल की बैठक के अंदर, क्योंकि बीजेपी पार्टी के जो विधानसभा स्पीकर है ज्ञानचंद गुप्ता को जो किरण चौधरी ने अपना इस्तीफा सौंप दिया है और ज्ञानचंद गुप्ता जी ने भी इस्तीफा स्वीकार कर लिया है और विधायक दल की बैठक के अंदर काफी विचार विमर्श करने के बाद बीजेपी पार्टी के नेताओं ने उस मोहर लगा दी है कि हमारी नेता किरण चौधरी जो हैं वो राज्यसभा की उम्मीदवार रहेंगी। हालाँकि राज्यसभा उम्मीदवारी के लेकर के, क्योंकि हरियाणा के अंदर भी फिलहाल नब्बे विधानसभा सीटें हैं, जिसके अंदर सतासी अभी फिलहाल के विधायक हैं और बहुमत का आंकड़ा लेने के लिए चौवालीस यानी कि 44 विधायक की जरूरत है। और अगर समीकरण की बात करें तो फिलहाल आप देख रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर कि बीजेपी पार्टी के पास इकतालीस जो विधायक हैं और एक हलोपा पार्टी का विधायक और एक निर्दलीय विधायक है, यानी कि समीकरण उनके पास 43 विधायक जो हैं वो फिलहाल बीजेपी पार्टी के पास हैं। अगर बात करें कांग्रेस पार्टी के पास तो उनतीस कांग्रेस पार्टी के पास हैं, 10 जजपा पार्टी के पास हैं, ऐसे करके उनतालीस बनते हैं और चार निर्दलीय हैं और एक एनएलडी का है, यानी कि लगभग चौवालीस जो विधायक हैं वो फिलहाल विपक्ष के अंदर हैं और तैंतालीस विधायक जो हैं वो बीजेपी पार्टी के पास अकेले हैं। अगर बहुमत का आंकड़ा देखा जाए तो विपक्ष के पास है, लेकिन फिर भी बीजेपी पार्टी ने अपना उम्मीदवार जो है वो घोषित किया है। हालाँकि कांग्रेस पार्टी ने अपना उम्मीदवार घोषित नहीं किया है, क्योंकि कुछ समय पहले भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने एक दोस्त टूक कहा था कि उनके पास नंबर गेम नहीं है और नंबर गेम ना होने की वजह से वो अपना उम्मीदवार घोषित नहीं कर सकते हैं। विपक्ष उनके साथ आता है तो चौवालीस विधायक अगर बन जाते हैं तो वो उम्मीदवार अपना घोषित कर सकते हैं। लेकिन दुष्यंत चौटाला ने उनके ऊपर कहा कि हमारे कुछ चार से पांच विधायक कांग्रेसी हो चुके हैं, तो इसके ऊपर कांग्रेस ऐसे कैसे कहती है कि हमारे पास नंबर गेम नहीं है। अगर भूपेंद्र सिंह हुड्डा आप खुद आते हैं या अपने पुत्र वधू को या फिर किसी को मैदान में लेके आते हैं तो हम उनका समर्थन करेंगे। लेकिन चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि अगर उनके पास नंबर गेम होते तो फिलहाल पेरिस ओलंपिक में एक नया चेहरा विनेश फोगाट जो है अगर आती है तो उनको हम उम्मीदवार के रूप में घोषित कर सकते थे, उम्मीदवार बना सकते थे, लेकिन उनके पास नंबर गेम नहीं है। हरियाणा के अंदर किरण चौधरी ने अपना इस्तीफा दे दिया है और हालाँकि किरण चौधरी भाजपा पार्टी को ज्वाइन करने के बाद किरण चौधरी जो है तोशाम हलके से अटकलें यही थी कि किरण चौधरी तोशाम से अगर चुनाव लड़ती हैं तो फिर वो अपनी बेटी को विधान राज्यसभा के अंदर भेजने का प्रपोजल रखेंगे, लेकिन खुद किरण चौधरी राज्यसभा के लिए जाती हैं। तो शायद अब ये अटकलें, ये दूरी हो चुकी है कि उनकी बेटी किरण चौधरी की बेटी श्रुति चौधरी जो है वो तोशाम से चुनाव लड़ेगी। तोशाम के अंदर एक नया गेम जो है, नया खेल जो वो शुरू हो चुका है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी से अनिरुद्ध चौधरी जो बंसीलाल के पोते हैं और एक तरफ भाजपा पार्टी जो है वो बंसीलाल की पोती श्रुति चौधरी को मैदान में उतारेगी, तो बंसीलाल परिवार जो है वो आमने सामने देखने को मिलेगा। एक तरफ किरण चौधरी की बेटी मैदान में होगी तो दूसरी तरफ रणवीर सिंह महेंद्रा का बेटा अनिरुद्ध चौधरी मैदान में होगा। और ये देखना दिलचस्प होगा कि उस चुनावी माहौल के अंदर लोग किस तरीके से उस चीज का फायदा उठा सकते हैं। राज्यसभा सीट के लिए बता दें कि 21 अगस्त तक कल, यानी कि आज 20 अगस्त है और कल तक जो आखिरी तारीख है, इसी वजह से आज जो है किरण चौधरी ने अपना इस्तीफा दे दिया है और अपना नॉमिनेशन फॉर्म भर दिया है। 27 अगस्त तक बताया जा रहा है कि अपना नॉमिनेशन वापस ले सकते हैं। 3 सितंबर को हरियाणा के अंदर विधानसभा के जो विधायक हैं वो वोट डालेंगे और उसके ऊपर राज्यसभा के लिए चुनाव जो होगा उसके अंदर जो जीत हासिल करेगा वो होगा। तो अभी फिलहाल अगर भाजपा की बात करें तो 43 विधायक उनके पास है, एक विधायक उनको चाहिए तो वो हो सकता है कि भाजपा पार्टी के पास, क्योंकि भाजपा पार्टी किसी भी वक्त जो है पासा पलटने में माहिर होती है। इसी को देखते हुए एकमात्र जो उम्मीदवार है वो हरियाणा से बीजेपी पार्टी का किरण चौधरी को मैदान के अंदर उतारा है। कि 2026 तक जो है राज्यसभा का कार्यकाल है और 2024 अभी चल रहा है, तो एक साल से ज्यादा का समय जो है वो राज्यसभा सीट जो राज्यसभा सीट जो दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने इस्तीफा देने के बाद बची थी, तो इसीलिए चुनाव आयोग जो है उसके ऊपर उपचुनाव करवा रहा है। हालांकि 2026 तक अगर किरण चौधरी जो राज्यसभा के लिए चुनी जाती हैं तो उनके लिए 2026 तक का जो समय है वो बचा हुआ समय जो है वो हासिल करेंगे। ऐसी ही खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि हर नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।